अक्सर लोग कहते हैं कि मेड इन इंडिया गाड़ी खरीदनी चाहिए, बट क्या फ़ायदा उस मेड इन इंडिया गाड़ी का जब आपको बार बार सर्विस सेंटर के चक्कर लगाने पड़े। कुछ यही हाल है इस समय indian car brands का, जहाँ पे काफ़ी सारे कस्टमर्स ऐसे हैं जो कि इन मेड इन इंडिया गाड़ी को खरीद के पछता रहे हैं, जिनमें से मेजर केसेस ऐसे होते हैं कि नई की नई गाड़ी में कुछ ना कुछ मेजर इशूज आ जाते हैं, या फिर इसके अलावा सर्विस सेंटर में मिसबिहेव के केसेस सामने आते हैं, या फिर वर्स्ट केस सिनेरियो में नई की नई गाड़ी शोरूम से बाहर निकालते ही खराब हो जाती है। कुछ इन्हीं केसेस पे आज हम डिटेल बात करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं डार्क रियलिटी या फिर कह लो issues with Indian car brands. But उसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखना बिना स्किप करें, और अगर थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगती है वीडियो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। देखो, इससे पहले तुम लोग कमेंट में लिखना चालू करो, मैं पहले क्लैरिफाई कर देता हूँ, ये इश्यूज हर एक गाड़ी के साथ नहीं आते हैं, बट आजकल ये इश्यूज के केसेस काफी ज्यादा बढ़ चुके हैं, जिस वजह से हम ये टॉपिक कवर कर रहे हैं, क्योंकि इन केसेस की वजह से नए कस्टमर्स पे काफी डीप इंपैक्ट पड़ता है और एज अ कस्टमर आप लोगों को ये जानना भी बहुत जरूरी है। देखो, जब एक कस्टमर अपनी मेहनत की कमाई से एक गाड़ी खरीदता है और उसकी नई नवेली गाड़ी के अंदर ही इतने मेजर इश्यूज आना चालू हो जाए, जिस वजह से उसको नई गाड़ी को लेकर ही सर्विस सेंटर के चक्कर काटने पड़े, तो दिक्कत वाली बात तो होती है। कुछ ऐसा ही हुआ यूपी के लखनऊ शहर में अंकित नाम के एक ओनर के साथ, जिनका बजट था तीस से बत्तीस लाख रुपए और उनको चाहिए थी एक फुल साइज एसयूवी और उनकी पहली प्रायोरिटी थी टाटा मोटर्स, क्योंकि वो एक इंडियन कार मैन्युफैक्चरर है, जहां पे उन्होंने बत्तीस लाख रुपए देके टाटा safari को बुक करवा लिया। बट उस टाइम पीरियड के अंदर डीलरशिप उनको वो गाड़ी नहीं प्रोवाइड करवा पाई, जिसकी वजह से मजबूरन उनको टाटा हैरियर का डार्क एडिशन लेना पड़ा। उस गाड़ी को लेने के बाद उसमें काफी सारे इश्यूज आने चालू हो गए। जब अंकित ने डीलरशिप को अप्रोच करा तो उन्होंने कहा ये माइनर फॉल्ट है, ये ठीक कर देंगे हम, बट उनको ठीक करवाने के बाद अगेन एंड अगेन इस गाड़ी के अंदर कुछ ना कुछ इश्यूज आते रहे। और अंकित का कहना है कि सात महीने हो चुके हैं उनको ये गाड़ी लिए हुए और वो टोटल चार से पांच बार सर्विस सेंटर जाके गाड़ी ठीक करवा चुके हैं और अभी भी ये इश्यूज आ ही रहे हैं। इसके अलावा एक टाटा टियागो के ओनर है जो कि क्लेम करते हैं कि वो एक साल के अंदर टोटल अस्सी बार सर्विस सेंटर जा चुके हैं। अब इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो मुझे नहीं पता है, लेकिन अगर सही में अस्सी है तो काफी कंसर्निंग बात है। इनके अकॉर्डिंग इनकी गाड़ी को ऑफ करने के बाद भी रेडिएटर काफी लंबे समय तक चलता रहता है। इसी के साथ साथ इलेक्ट्रिकल इश्यूज काफी ज्यादा आते हैं गाड़ी के अंदर। सेंटर कंसोल में काफी सारे कंपोनेंट ऐसे हैं जो कि नॉन फंक्शनिंग हो चुके हैं। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे इश्यूज हैं जिसकी वजह से वो टोटल अस्सी बार जा चुके हैं ओनर के अकॉर्डिंग। इसके अलावा पिछले साल का ये केस है जहां पर टाटा हैरियर के अंदर चलते चलते ही आग लग जाती है। अब आग लगने के पीछे भी तीन रीजंस होते हैं, या तो कोई इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट हो, या तो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट, या फिर कस्टमर ने बाहर से कुछ आफ्टर मार्केट करवाया हो। इस सिनेरियो में कस्टमर ने आफ्टर मार्केट कुछ भी चीज नहीं करवाई थी, यानी कि या तो एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है या फिर इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट। लेकिन फिर भी भाई नई नई गाड़ी में अगर ऐसे आग लग जाए तो काफी पैनिक सिचुएशन हो जाती है। इसी के जैसा एक केस हुआ था जनवरी दो हजार चौबीस के अंदर, जिसमें महिंद्रा थार के ओनर नॉर्मली अपनी गाड़ी को ड्राइव कर रहे थे और जैसे ही वो रुकते हैं आगे बोनट से स्मोक निकलना चालू होता है और धीरे ही धीरे देखते ही देखते महिंद्रा थार के अंदर आग लग जाती है। और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कुछ ही टाइम के अंदर महिंद्रा थार जल के राख हो जाती है, उसके अंदर कुछ नहीं बचता है। इस केस में भी यही कहना था कि आफ्टर मार्केट उन्होंने कुछ भी नहीं कराया है, यानी कि अगेन ये तो कोई मैन्युफैक्चरिंग इफेक्ट है या फिर कोई इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट। और इलेक्ट्रॉनिक शॉर्ट सर्किट की बात चली रही है तो लेटेस्ट ही मैं बताता हूं आपको, टाटा हैरियर के अंदर एक इलेक्ट्रॉनिक शॉर्ट सर्किट होता है, जिस वजह से जब ओनर उसको सर्विस सेंटर लेके जाते हैं तो सर्विस सेंटर उनकी पूरी की पूरी गाड़ी खोल के रख देते हैं, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख ही सकते हो। और नई की नई गाड़ी दो तीन दिन पुरानी आप देख सकते हो, ऐसी कंडीशन में कोई नहीं देखना चाहता। बट इसके अलावा ओनर का कहना यह है कि उनको यूज्ड कार चिपकाई गई है, क्योंकि इस केस में डॉक्यूमेंटेशन में भी कुछ ना कुछ फर्क था और बहुत सारी दिक्कतें और भी आ रही थी इस गाड़ी के अंदर। ये तो हो गए मेजर मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट्स जो कि आसानी से जनता की नजरों में आ जाते हैं। बट इसके अलावा आप देख सकते हो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का बिल्कुल भी वर्क ना करना, बीच रोड पे गाड़ी चलते चलते बंद हो जाना और अपनी जगह से बिल्कुल भी ना हिल पाना। इसके अलावा नई नवेली गाड़ी के अंदर ब्रोकन पार्ट्स का होना, ये कुछ एग्जाम्पल्स है माइनर मैन्युफैक्चरिंग एरर्स के। अब देखो मैन्युफैक्चरिंग एरर हर कंपनी के होते हैं, हर गाड़ी के अंदर मिल सकते हैं, बट जो मेन पंगा होता है कि कस्टमर को दिक्कतें नहीं आनी चाहिए। अगर कोई भी इशू आता है तो उसको टाइमली अगर रिजॉल्व कर लिया जाए, डीलरशिप अगर कस्टमर से अच्छे से बातचीत करे तो ऐसे कुछ भी सिनेरियोज नहीं होंगे, क्योंकि मोस्टली केसेस इसमें से डीलरशिप पंगा करती है, बट बिल फटता है पूरी की पूरी कंपनी के ऊपर। मैं यहाँ पे किसी भी कंपनी की बुराई करने नहीं आया हूँ। अभी थोड़ी देर पहले जो मैंने टाटा हैरियर के इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट वाला केस बताया था, उस केस के अंदर कस्टमर को पूरा का पूरा रिफंड मिल गया था गाड़ी का। उसके साथ साथ कस्टमर ने बताया कि डीलरशिप वाले काफी ज्यादा पोलाइट थे, काफी ज्यादा हेल्पिंग थे। ऐसी बात नहीं है कि ये कंपनीज बहुत बुरी हैं, बट जो मेन दिक्कत है वो ये है कि इन गाड़ियों के अंदर काफी ज्यादा इश्यूज आ रहे हैं आजकल, जिनको कंपनी को एड्रेस करना चाहिए और अपने डीलरशिप प्रोग्राम को थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग करना चाहिए, जहां पे अगर कोई भी कस्टमर आता है उसको कोई भी दिक्कतें होती है तो उसको आराम से हैंडल करा जाए, कुछ ना कुछ उसका निष्कर्ष निकाला जाए, जिसके अंदर टाटा मोटर्स काफी ज्यादा बदनाम है after sale service के मामले में। बाहर के जितने भी ब्रांड है जो कि इंडिया के अंदर अपनी गाड़ियां सेल करते हैं, उनके अंदर after sale service की कोई भी दिक्कतें नहीं आती है। अब पता नहीं कौन सी वो चीज है कि हमारे indian car brands के ही डीलरशिप में ये ढीलापन है, जिसको कंपनी को श्योरली सुधारना चाहिए और बहुत ज्यादा ध्यान देना चाहिए। आज के वीडियो बनाने का मेरा मेन पर्पज ये नहीं था कि ये गाड़ियां बहुत खराब है, ये कंपनियां बहुत खराब है, इन कंपनी से गाड़ियां मत खरीदना। मेन कंसर्न है कि इनकी गाड़ियां बहुत बढ़िया होती हैं, बट after sale service के मामले में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत गड़बड़ मिलती है, जो कि कस्टमर को बाद में फेस करनी पड़ती है। इतना तो गारंटी है, अगर टाटा और महिंद्रा वाले अपनी after sale service पे काम करते हैं तो इनकी गाड़ियों को कोई नहीं बीट कर सकता। होप करता हूँ आप लोग समझे होंगे और आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी इस गाड़ी से। कोई भी कार ब्रांड बुरा नहीं है, कोई भी कार ब्रांड अच्छा नहीं है। जो दिक्कत है वो है इन बीच के लूप होल्स की, जिसको कंपनीज को सुधारना चाहिए। कैसी लगी आज की वीडियो, अच्छी लगी बुरी लगी, हमको कमेंट करके जरूर बताना, हम सारे कमेंट पढ़ते हैं। और अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए ये भी कमेंट करके बताना। बाकी होप करता हूँ आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन ही मिली होगी आज की वीडियो से। बाकी ऐसी मस्त मस्त वीडियो हम इस चैनल पर डालते रहते हैं, उनको भी आप चेकआउट कर सकते हो। आज के वीडियो के लिए तो इतना ही था, मिलते हैं ऐसी किसी बड़ी सी वीडियो में, तब तक के लिए stay awesome, stay safe, bye bye.